बिरपूर वासियों को कई जगह ऐसे कई वाड ऐसे हैं कि वहां पे बिजली नहीं है लोगों को रहने के लिए घर नहीं है शिक्छा वश्वास्त जैसे कई समस्याओं से बिरपूर की जनता जूज रही है तो रिमा दाज बिरपूर नगर वासियों से मेरा साधर आगरा है कि अगर आप मुझे इस पत के लिए वाड़ चेर्मेन के पत के लिए देखना चाहते हैं तो मेरा चिनावचीन तितली चाप है तितली चाप पर वोट देकर मुझे विजय बना है नमस्कार में परदी परभाकर आप देख रहे हैं में एक्सप्रेश नियूज स्वागत आप सभी का हमारे इस खास शो नेता जी बोलिए क्या क्या करेंगे विकाश आज हमारे साथ जो मेहमान हमारे साथ बासित करने के लिए जुरे हैं वो है बीरपूर नगर पंचायत के प्रत्यासी रिमादास जी स्वागत आपका हमारे इस खास शो में सबसे पहले बीरपूर नगरवासियों को मेरा प्रणाव रिमादास जी आप चुनावी मैदान में उतर आये हैं क्या मुद्दा रहेगा आपको बीरपूर को एक सुन्दर और सुख्ष बेरपूर बनाने क लिए नाली की उत्म वेवस्ता होनी चाहिए नित्ता की जल जमाव ना हो और सफाई की पूरी वेवस्ता होनी चाहिए क्योंकि सफाई रहेगा तो स्वास्त रहेगा तो सफाई के द्रिष्टिकोंड से कंप्लीट बीरपूर में सफाई होनी चाहिए नाली की उत्म वेवस् ऐसे नहीं द件 है घ्ने के बहुत बरी बात आप बता रहे हैं ब्याहर कि नियुक्स्क पूंचा दी है ने कि और बहुत इयरे ऊगे सिप्रेद अना होगा चुछ मधिमी आपके एक और ढ scp में अठोर विकेस न हूं वे शरू सक्राइब विकास होंता आगक तो हम एक चितर ऐसा ही गुमते हुए पहुचे वहां पे तो पता चला कि वहां बिजली की कोई भी बेवस्ता नहीं है, किसी भी तरह की टापोल, तार हम खुद भी देखें, तो कहीं कोई भी बेवस्ता नहीं थी, इस हिसाब से मेरे हिसाब से जो है कि बिजली की उत्तम चाहिए लोगों को रहने के लिए घर नहीं है तो रिमादाजी हम जानना चाहते हैं कि आपके नजर में और आपके अनुसार एक बिरपूर एक नगर पंचायत कैसा होना चाहिए मेरे हिसाब से नगर पंचायत बिल्कुल साफ स्वक्ष होना चाहिए सुंदर होना चाहिए और सुंदर बनाने के लिए काम तो हम लोगों को खुद को करना पड़ेगा अगर बिरपूर की जनता चाहती हैं कि उनका विकास हो तो सबसे पहले उनको खुद एक सुयोग के नेता चुनना होगा जो उनका समस्या को समस्या को दूर कर सके यह जब तक हम खुद नहीं चाहेंगे कि मेरा विकास हो मेरा विकास नहीं हो सकता है इसलिए बिरपूर वासियों को जागरुख होना पड़ेगा और वो खुद से सोच समझ कर भली भाती समझ कर अपना नेता चुने ताकि उनकी समस्याओं को वो समझे और उसे दूर कर सके आप जनता जनादन के बीच जा रही है और अपने मुद्य उनके बीच रख रहे हैं तो लोगों का जनताओं का कैसा आपको समर्थर मिल रहा है मेरा तो पहला की अटेंप है इसमें मतलब पहले से हम जुड़े हुए नहीं थे मगर समाजे कारे में मेरे पती का योगदान है चिकित सासे जुड़े हुए है और मैं भी उसी थुरू मदद कर रही थी और मेरा कोई खास तो योगदान नहीं था भी तक मगर यह मेरा पहला प्रयास है और मेरी पूरी कोशिस होगी इस पार मैं डोटू डोड जा रही हूं वोट मागने के लिए मेरी पूरी प्रयास रहेगी कि मेरे पांस साल के कारे को देकर जनता मुझे खुद आएगी कहने के लिए कि नहीं आपको इस पत के लिए चुना चाहि कि अगर आप मुझे इस पत के लिए वाइस चेर्मेन के पत के लिए देखना चाहते हैं तो मेरा चिनाव चुन तितली चाप है तितली चाप पर वोट देकर मुझे विजय बनाए चलिए अभी हमारे शाद जुरे हुए थी रिमा दास जी जो बीरपूर नगर पंचायत के उपमुखे पारसत पत से उमिद्वार हैं और वो अभी आप सभी जन्ता जिनार्दन से अपिल कर रही थी कि वो उन्हें बीरपूर नगर पंचायत के उपमुख पारसत से उन्हें ज तोईट तोईट